नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल ratinfoways में। दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए जानकारी लेकर आई हूँ Tatanagar Asansol Express ट्रेन के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन पर क्लिक ज़रूर करें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी कोई पसंद की वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। दोस्तों, यह ट्रेन टाटानगर जंक्शन से आसनसोल जंक्शन तक चलती है। इस ट्रेन का नंबर है तेरह पाँच सौ ग्यारह। यह ट्रेन तीन घंटे तीस मिनट में अपनी दूरी कवर करती है। टोटल दूरी जो ये ट्रेन कवर करती है वो है एक सौ पैंसठ किलोमीटर और इस ट्रेन की एवरेज स्पीड है सैंतालीस किलोमीटर पर आवर और इसके तकरीबन नौ स्टेशन हैं। यह ट्रेन हफ्ते में सिर्फ तीन ही दिन चलती है, रविवार, मंगलवार और शुक्रवार के दिन। अब बात करते हैं इसके टिकट किराए की। इसमें सेकंड सीटिंग, अनरिजर्व जनरल डिब्बे अवेलेबल हैं। सेकंड सीटिंग का किराया है पिचासी रुपये, अनरिजर्व्ड जनरल डिब्बे का किराया है पैंसठ रुपये। दोस्तों, एक बार फिर भी आप किसी भी रेलवे की वेबसाइट पर जाकर इसका टिकट किराया ज़रूर कंफर्म कर लें। चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं इसके टाइम टेबल और इसके स्टेशनों के बारे में। यह ट्रेन टाटानगर से टाटानगर जंक्शन से हर रविवार, मंगलवार और शुक्रवार को दोपहर के एक बजे पाँच नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है। इसका अगला स्टेशन आता है कांड्रा जंक्शन, जहां पर यह दोपहर के एक बजकर इकतीस मिनट पर पहुंचती है और एक मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है दोस्तों चांडिल जंक्शन, जहां पर एक बजकर अट्ठावन मिनट पर पहुंचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है ब्राभूम, जहां पर ये दोपहर के दो बजकर सोलह मिनट पर पहुंचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है दोस्तों पुरुलिया जंक्शन, जहां पर यह दोपहर के दो बजकर अड़तालीस मिनट पर पहुंचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है अनारा, जहां पर ये दोपहर के तीन बजकर तेरह मिनट पर पहुंचती है और इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। अगला जो इसका स्टेशन आता है दोस्तों वो है जयचंडी पहाड़ जंक्शन, जहां पर ये दोपहर के तीन बजकर इकतीस मिनट पर पहुंचती है और इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। इसका सेकंड लास्ट स्टेशन आता है बर्नपुर, जहां पर ये शाम के चार बजकर तेरह मिनट पर पहुंचती है और एक मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। आखिरी जो इसका स्टेशन आता है वो है आसनसोल जंक्शन, जहां पर ये शाम के चार बजकर तीस मिनट पर पहुंचती है और प्लेटफॉर्म नंबर छः पर जाकर अपनी यात्रा समाप्त कर लेती है। इसी के साथ इस ट्रेन की वीडियो की जानकारी समाप्त होती है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और सुरक्षित रहें। धन्यवाद दोस्तों।